मत्रा में UPSTF की टीम ने मुखतार अंसारी के शाप शूटर पंकच यादव को मुढभेड में धेर कर दिया है UPSTF के लिए ये एक बड़ी सफलता है उख्याद बदमाश पर दो दर्जन से अधिक हत्य ऐवं अन्य संगीन मुकदमे दर्श थे मत्रा में STF ने पुलिस कर्मी की हत्या के आरोपी बदमाश को एंकाउंटर में धेर किया है बदमाश का नाम पंकच यादव था वो मुखतार अंसारी और शाहबुद्दीन गैम का शाप शूटर था बताये जा रहा है कि पंकच यादव पर एक लाग का इनाम था और वो काफी बक्त से फरार था STF के अनुसार ये एंकाउंटर बुद्वार सुबह चार वजे मत्रा आगरा हाईवे पर फरहात खानाच शेथी के पास हुआ मुख्बिर से सूचना मेरी थी कि पंकच अपने एक साथी के साथ बाइक से आगरा की तरफ जा रहा है STF ने घेरा बंदी की तो वो गाउं की तरफ घूम गे और फाइरिंग शुरू कर दी STF ने भी जबावी फाइरिंग की इसमें पंकच को तीन गोलिया लगी एक गोली उसके पैर में दूसरी गोली कमर पर और तीसी गोली सिर पर लगी वहीं उसका साथ ही अंधेरे का फाइदा उठा कर भागने में कामियाब रहा अब उसकी गिरफतारी के लिए पुलिस दबिशते रही है उधर पंकच को जिला स्फ़ताल लाए गिया चहां डॉक्टर्स ने उसे मृत खोशित कर दिया चौतिस साल के पंकच के पास से एक पिस्टल, रिवॉल्वर, कार्टूस और बाइक बरामत की गई दी पंकच मौ में ठेकेदार मुन्ना सिंग हत्याकान के मुख्य गवा और उसके पुलिस सुरक्षा कर्मी के हत्या का मुख्य आरोपी था उस पर हत्या, लूट, डकैती और रंगदारी समेच 40 से ज्यारा मुकद में दर्श थे हिस्टी शीटों को पकड़ने के लिए पुलिस और स्टी एफ लंबे समय से दबिशते रहे था पंकच यादव, उर्फ, नकडू, पुत्र राम प्रवेश यादव, यूपी के मौउ के ताहिरापुर का रहने वाला था वो कई पुलिस कर्मियों के हत्या के मामले में भी फरार चल रहा था स्टी एफ के मताबक पंकच, मुक्तार अंसारी और बिहार के माफिया शहबुद्दीम और अन्ने गिरोहों के लिए भाड़े पर हत्या करने वाला कॉन्ट्राक्ट किलर था वो मौउ जिले के थाना रानीपुर के गाउं तिरहारपुर का रहने वाला था पंकच पर यूपी पुलिस ने एक लाग का इनाम घोशित कर रखा था 29 अगस 2009 को मौउ की शहर कोतवाली इलाके में बदमाशों ने ठेकेदार अजे प्रकाश सिंग उर्फ मुन्ना सिंग की गोली मार कर हत्या कर दी थे ठेकेदार मुन्ना सिंग हत्याकान में 16 गवा थे इस हत्याकान के गवाहों की एक एक कर हत्या की जा रही थे उसकी जान के खत्रे को देखते हुए ही इनको पुलिस कर्मी मिले हुए थे फिर 19 मार्श 2010 को मुन्ना सिंग हत्याकार्ण में मुख्य गवाह, राम सिंग मौरे और उनके सुरक्षा कर्मी सतीश सिंग की गोली मार कर हत्या कर दी गई आरोप मुख्तार अंसारी ग्यांग पर लगा, इस केस में पंकच्या दब मुख्य आरोपी था और उसी घटना के बाद से वो फरार था अलाकि इस पूरे प्रकरण में पुलिस ने उस वक्त सदर विधायक रहे मुख्तार अंसारी सहित 14 के खिलाफ चार्टशीट दाखल की थी और बाद में मुख्तार अंसारी को संदेह का लाब देते हुए दोश मुक्त करार दे दिया गया था NBT Online की रिपोर्ट